Hello everyone, my name is Trivesh and you watching my YouTube channel. आज की इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत ही यूज़फुल सेंटेंसेस, स्ट्रक्चर्स, फॉर्मेशन सब कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत ध्यान से वीडियो को देखिएगा और कोई भी चीज़ आपको लगती है इंपॉर्टेंट है आप उसको नोट कर सकते हैं। कोई नोट पैड नोटबुक आप लेकर बैठिए और उसको लिख लीजिए। तो चलिए पहले सेंटेंस से हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए इसमें पहला सेंटेंस है, मुझे यकीन नहीं है कि ये कैसे हुआ। ठीक है, मुझे यकीन नहीं है कि ये कैसे हुआ। इसके अंदर दो सेंटेंसेस हैं, पहला है मुझे यकीन नहीं है और दूसरा है ये कैसे हुआ। ठीक है, तो जो पहले वाला है इसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, मतलब मैं श्योर नहीं थी, मुझे यकीन नहीं हुआ, मैं श्योर नहीं थी। दूसरा ये कैसे हुआ, अब ये हुआ वाले में एक एक्शन आ रहा है, ठीक है, होना एक एक्शन है। ठीक है, तो मुझे यकीन नहीं है, ये हो गया आपका सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस। ठीक है, है आ रहा है एंड में और कोई एक्शन नहीं है। तो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और उसे क्या है या फिर क्या नहीं है, नॉट अगर लगेगा तो इस तरीके से। सो मुझे यकीन नहीं है, किसको नहीं है, मुझे आए, मेन वर्ड लगा एम, फिर आया नॉट। अब मुझे क्या नहीं है, यकीन नहीं है, मैं श्योर नहीं हूँ, so I am not sure ये कैसे हुआ। ठीक है, अब ये जो सेंटेंस है ये कैसे हुआ, इसमें सवाल नहीं है, ये बस एक चीज़ जनरल बता रही है कि मुझे नहीं पता कि ये कैसे हुआ। तो यहाँ पर सवाल नहीं है ये कैसे हुआ। तो यहाँ पर अगर सवाल होता कि ये कैसे हुआ, so how did this happen, इस तरीके से बनता कि हाउ को एक क्वेश्चन, क्वेश्चन वर्ड के तौर पर लेते, लेकिन यहाँ पर हाउ एक क्वेश्चन वर्ड के तौर पर नहीं आएगा, सिर्फ कैसे के लिए हाउ लगाया, ये हुआ। ठीक है, सो this ये हो गया मेरा दिस, यहाँ पर डूअर, मेन वर्ड लगा did, action है होना हैपन, did छुपा हैपन में और वो हैपन की सेकंड फॉर्म बन गया हैपन्ड। ठीक है, this happened, so how this happened, कि ये कैसे हुआ। तो पूरा जो मेरा सेंटेंस बनकर आया वो हुआ मुझे यकीन नहीं है कि ये कैसे हुआ, I am not sure how this happened, लेकिन मैंने इस फिल्म को साइन कर लिया। ठीक है, अभी देखो सेंटेंस दो तरीके से बन सकता है। मैंने इस फिल्म को साइन कर लिया, अब यहाँ पर एक्शन है साइन करना, मतलब साइन, ये एक एक्शन है। So I sign the film, एक तो ये होता है sign the, sign this movie, signed. तो साइन को भी हम एक एक्शन के तौर पर ले सकते हैं और डिड छुप जाएगा साइन के अंदर और साइन की सेकंड फॉर्म लग जाएगी साइंड। एक तरीका ये हो गया। दूसरा है आप एंड अप का यूज़ आप देखोगे कि I ended up doing this. ठीक है, एंडेड अप जब देखोगे ना तो उसके नेक्स्ट जो एक्शन होगा उसमें I N G लगा होगा। ठीक है, कि मैंने आखिर आखिर में मैंने ये किया। ठीक है, मतलब मैंने एंड किया ये करते हुए, इस तरीके से बनता है कि I ended up doing this. तो यहाँ पर जो एक्शन है वो एंड अप आता है कि इस पर मैंने ख़त्म किया, करते हुए वाला जो सेंस आता है उसमें I N G लगता ही है कि मैंने ये करते हुए इसको देखा, I saw him playing, मैंने उसको खेलते हुए देखा। तो यहाँ पर ये करते हुए कि साइन करते हुए मैंने ख़त्म किया, मैंने एंड किया साइन करते हुए। सो ये भी पास्ट इंडेफिनिट ही है। I did end up signing, कि साइन करने पे मैंने ख़त्म किया, साइन करते हुए ख़त्म किया। डिड छुपा यहाँ पर एंड अप के अंदर और वो क्या बन गया, एंडेड अप।
But I ended up signing this movie, लेकिन मैंने इस मूवी को एंड में साइन किया, उस तरीके से यहाँ पर बना, लेकिन मैंने इस फिल्म को साइन कर लिया। But I ended up signing this movie, I ended up signing this movie, क्योंकि इस फिल्म की कहानी बहुत ही अनोखी है। अब ये सेंटेंस के अंदर कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ किसी चीज़ की क्वालिटी बता रहे हैं, कैसा है, कब है, कहाँ है। ये सेंटेंस भी आपका सिंपल प्रेजेंट का हुआ, क्योंकि इस फिल्म की कहानी बहुत ही अनोखी है। क्योंकि के लिए because लगाया, साइड में रख दिया है कि इस फिल्म की कहानी बहुत ही अनोखी है, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, ठीक, किसकी बात कर रहे हैं, इस फिल्म की कहानी, the story of this movie, इसकी ही तो बात कर रहे हैं, the story of this movie. फिर मेन वर्ड आया इज, अब वो क्या है, बहुत अलग, ठीक है, अनोखी। इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, यूनिक। यूनिक मतलब अलग, अनोखा, ठीक है। So the story of this movie is so unique. अब सो का जो यूज़ हुआ है बहुत वाले सेंस के लिए हुआ है, ठीक है, वेरी, सो, रियली, इस तरीके से चलते हैं, ठीक है। इनको ऐसे हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरीके से, क्योंकि इस फिल्म की कहानी बहुत ही अनोखी है, because the story of this movie is so unique, very unique, really unique. आप इनमें से कुछ भी लगा सकते हैं, सब ठीक है। और इसमें रणबीर बहुत कम बोल रहे हैं, ठीक है, और इसमें रणबीर बहुत कम बोल रहे हैं। अब ये सेंटेंस सिंपल हमारा दिख रहा है प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस का, रहा है, रही है, रहे हैं, ठीक है। तो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन की फर्स्ट फॉर्म में I N G. Doer कौन है, रणबीर, ठीक है, और के लिए एंड लगाया, फिर डूअर मेन वर्ड एक्शन की फर्स्ट फॉर्म में I N G, present continuous का सेंटेंस पकड़ा। डूअर कौन है, रणबीर, मेन वर्ड लगा इज, एक्शन क्या है, बोलना, स्पीक, स्पीक में लगा I N G, Ranbir is speaking, बहुत कम, वेरी लेस, इसमें, इन दिस, ठीक है। इन दिस आप पहले भी लगा सकते थे कि in this Ranbir is speaking very less, ठीक है। तो जो मैंने बताया ना कि एक्शन जो होता है, एक्शन के बाद अगर कोई चीज़ आ रही है तो वो आप सेंटेंस के शुरू में भी लगा सकते हो, लास्ट में भी लगा सकते हो, क्योंकि जो सेंटेंस एंड होते हैं ना वो मोस्टली इसी तरीके से होंगे, डूअर मेन वर्ड एक्शन। अब इसके अलावा जो भी चीज़ आ रही है, चाहे वो डूअर से पहले आ रही है या फिर वो एक्शन के बाद आ रही है, अब वो जो चीज़, जो भी टर्म बची आप सेंटेंस के शुरू में भी लगा सकते हो और एंड में भी लगा सकते हो, ठीक है। मुझे इनका ज़्यादा बोलना अच्छा नहीं लगता, ठीक है, मुझे इनका ज़्यादा बोलना अच्छा नहीं लगता। अब ये सेंटेंस कई तरीके से बन सकता है, ठीक है। यहाँ पर जो बोला गया बिल्कुल सिंपल एक तरीके से है कि मुझे अच्छा नहीं लगता इनका ज़्यादा बोलना, ठीक है, इनका ज़्यादा बोलना मुझे अच्छा नहीं लगता, ऐसे भी बना सकते थे। तो जो पहले इन्होंने बोला कि मुझे अच्छा नहीं लगता, ये हो गया मेरा कौन सा सेंटेंस, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस हुआ कि मैं पसंद नहीं करती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता है। So doer main word not और एक्शन। डूअर कौन है यहाँ पर, मुझे, आए। मेन वर्ड लगा यहाँ पर डू, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट है। उसके साथ आया नॉट, एक्शन क्या है, पसंद करना, अच्छा नहीं लगता, आई डोंट लाइक, ठीक है, इनका ज़्यादा बोलना, ठीक है, तो ज़्यादा बोलना इनका, so I don't like him, talk में I N G लगेगा, बोलना, इनका ज़्यादा, I don't like him talking too much, कि मैं इनको ज़्यादा बोलते हुए पसंद नहीं करती हूँ। ये इस तरीके से सेंटेंस बनाए कि इनको ज़्यादा बोलते हुए मैं पसंद नहीं करती हूँ, ठीक है। तो कोई भी जब सेंटेंस ऐसा ना करते हुए वाला सेंस आए तो उसमें I N G लगेगा। अब मानो सेंटेंस आपको ये बनाना है कि मैंने उसको कल स्कूल जाते हुए देखा, तो बनेगा कैसे, मैंने उसको कल देखा स्कूल जाते हुए। तो पहले जब मैंने बोला कि मैंने उसको कल देखा, पास्ट इंडेफिनिट हुआ कि आई सॉ हिम येस्टरडे, ठीक है, स्कूल जाते हुए, गोइंग टू स्कूल, ठीक है, इसको तोड़ भी सकते हो, I saw him yesterday and he was going to school. दूसरा आई वो I saw him yesterday going to school, ऐसे, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ से सेंटेंस बना कि मुझे इनका ज़्यादा बोलना अच्छा नहीं लगता, I do not like him talking too much, ज़्यादा बोलना, ठीक है। वो मुझे बहुत परेशान करते हैं, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस हुआ ये आपका है प्रेजेंट इंडेफिनिट। कोई भी काम, कोई कोई इंसान कोई चीज़ जर्नली जब करता है तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है। कभी रटना नहीं है कि एंड में ता है, ती है, ते है आ रहा है तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट ही होगा, ऐसा हमेशा नहीं होगा, ठीक है। कि आप पाँच छः लोग बैठे हो और आपने बोला कि यार कल कहीं घूमने चलते हैं, और किसी ने बोला कि वो नहीं मानेगा, और आप बोलते हो कि मैं उसको, मैं उससे बात करता हूँ, तो जब आपने ये चीज़ बोली कि मैं उससे बात करता हूँ तो ये आपका जर्नल काम नहीं है, तो ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट नहीं हुआ, ठीक। ये हो गया फ्यूचर इंडेफिनिट कि अभी उससे आप बात करोगे। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं ना जो कंफ्यूज कर देती हैं। तो इस तरीके से ना कभी रटना नहीं है कि ता है, ती है, ते है आ रहा है एंड में तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट ही हुआ, ऐसा कुछ नहीं है। प्रेजेंट इंडेफिनिट है कि कोई भी काम जो जर्नली प्रेजेंट में आप करते आए हो, करते हो, मैं वीडियोस बनाता हूँ, आप मेरी वीडियोस देखते हो, तो ये मेरा जर्नल काम है जो मैं करता हूँ, ठीक है। या फिर कोई भी हैबिट हो सकती है, हॉबी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो वो मुझे बहुत परेशान करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट है और सिंपल सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है? वो ही। मेन वर्ड आएगा डज, एक्शन है यहाँ पर परेशान करना, इरिटेट, तो डज छुपा इरिटेट में और इरिटेट्स बन गया, ही इरिटेट्स मी सो मच, ठीक है। अब यहाँ पर ना मैं उसको परेशान कर रहा हूँ, I am irritating, ये मत बोल देना। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिनमें I N G लगाने के बाद वो एडवर्ब की तरह काम करती हैं, मतलब वो वैल्यू कि, किसी चीज़ की खासियत या फिर किसी चीज़ की बेकार कि अच्छा है या बुरा है वो चीज़ बताती है, ठीक है, उसकी विशेषता बताती है, वो वहाँ पर एक्शन नहीं होता है। जैसे अंडरस्टैंड, मैं समझ रहा हूँ, I am understanding नहीं। जब मैंने बोला कि I am understanding, इसका मतलब कि वो मैं अपनी क्वालिटी बता रहा हूँ कि मैं बहुत ही अंडरस्टैंडिंग काइंड ऑफ पर्सन हूँ, कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ समझने में, ठीक है, तो I am understanding. Same अगर मैं बोलूँ ही इज़ इरिटेटिंग, तो ही इज़ इरिटेटिंग का मतलब ये नहीं कि वो परेशान कर रहा है, नहीं, मतलब वो इरिटेटिंग है, उस वो परेशान करता है, इस तरीके से हुआ, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है कि हमेशा रटना नहीं है किसी चीज़ को, कि अगर मैं बोलूँ इरिटेट का मतलब परेशान है तो वो परेशान कर रहा है, ही इज़ इरिटेटिंग, नहीं, इस तरीके से नहीं आएगा, ठीक। मैं समझ रहा हूँ, आई एम अंडरस्टैंडिंग, नहीं, आई एम गेटिंग बोल सकते हो, I am trying to understand बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन आई एम अंडरस्टैंडिंग ये एक क्वालिटी बताता है। फिर भी ये मेरे साथ काम करना पसंद करती है। अब इस फिर भी के लिए आप देन ऑल्सो भी लगा सकते हो, लेकिन बहुत पहले यूज़ हुआ करता था देन ऑल्सो, ठीक है, लेकिन देन ऑल्सो अब बहुत ही ज़्यादा मतलब सुनने में अच्छा नहीं लगता है, so you can use still, ठीक है, इसके बावजूद, ठीक है, स्टिल ये मेरे साथ काम करना चाहती, मतलब काम करना पसंद करती है। अब यहाँ पर जो एक्शन है ना वो काम करना नहीं है, एक्शन है यहाँ पर पसंद करना, ठीक है, कि वो पसंद करती है काम करना, तो पसंद करना यहाँ पर एक एक्शन की तरह आएगा, ठीक। Most of the time Hindi में जो एंड में आ रहा होगा ना वो आपका एक्शन होगा, मोस्ट ऑफ द टाइम, हर बार ऐसा नहीं होगा लेकिन ज़्यादातर इस तरीके से ही होगा। अब यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं लोग कि साथ काम करना पसंद करती है तो यहाँ पर एक्शन जो होगा वो काम करना होगा, नहीं, एक्शन यहाँ पर आएगा पसंद करना, ठीक है। तो कौन सा सेंटेंस है, एंड में ताहे ती है भी आ रहा है और जर्नल चीज़ है ये कि वो काम करना पसंद करती है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस हुआ। डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, वो शी, मेन वर्ड लगा डज, एक्शन है पसंद करना, लाइक, डज छुपा लाइक में और क्या बन गया लाइक्स, शी लाइक्स, क्या पसंद करती है, काम करना। अब नानी ने का सेंस आया, so she likes working with me, वो मेरे साथ काम करना पसंद करती है। तो सेंटेंस हुआ फिर भी ये मेरे साथ काम करना पसंद करती है, still she likes working with me, even though आप लगा सकते हो, ठीक है, आफ्टर दैट लगा सकते हो, कुछ भी, काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर जो सेंटेंस बना स्टिल का यूज़ करके बना, still she likes working with me. इस फिल्म में काम करने का अनुभव बहुत अच्छा रहा, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, जैसे सेंटेंस पढ़ा इस फिल्म में काम करने का, अब काम करना नानी ने वाला सेंस आया तो एक जगह तो आईएनजी लगेगा, अब आपको ये समझ में आ गया। और नानी ने वाला सेंस किसमें आएगा, काम करना, मतलब वर्क में यहाँ आईएनजी आएगा। एक चीज़ तो यहाँ छोटी समझ में आ गई, अनुभव अच्छा रहा। अब देखो यहाँ पर एक टाइम का सेंस आ गया कि भाई कोई चीज़ अच्छी रही, बुरी रही, ऐसा रहा वैसा रहा, ठीक है, एक्सपीरियंस की बात आ गई। जब इस तरीके का सेंटेंस आ जाए, डूअर मेन वर्ड कुछ ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, तो इट इट हैज़ बीन कि एक समय रहा है, तो हमेशा ये इट हैज़ बीन से आप शुरू करेंगे, ठीक है। जैसे आप बोलोगे सर आपकी वीडियोस को मैं कब से देख रहा हूँ और ये काफ़ी यूज़फुल रही हैं, so your videos have been, ठीक है, ये काफ़ी अच्छा समय रहा है, तो it has been, so it has been a great experience कि एक बहुत अच्छा अनुभव रहा है इनके, मतलब इस फिल्म में काम करना, ठीक है। So it has been a great experience काम करना इस फिल्म में, तो काम करना working in this film, so it has been a great experience working in this film, कि इस फिल्म में काम करने का अनुभव बहुत अच्छा रहा है। सो, या तो द वर्क एक्सपीरियंस in this film has been good, इस तरीके से भी बना सकते हो कि कौन अच्छा रहा है काम करने का एक्सपीरियंस, ऐसे भी बना सकते हो सेंटेंस को। चाहो तो सिंपल रखो, इट हैज़ बीन से शुरू कर दो कि it has been a great experience working in this film, ठीक है, दोनों सही है। मेरे और रणबीर के बीच की केमिस्ट्री को लोग पसंद करते हैं, ठीक है। अब लोग पसंद करते हैं मेरे और रणबीर के बीच की केमिस्ट्री को, ठीक है। सेंटेंस इस तरीके से बना, कौन सा है पसंद करते हैं, तो एक जर्नल चीज़ आ गई, ता है ती है ते है भी आ रहा है। सेंटेंस आपका ये सिंपल प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, डूअर मेन वर्ड एक्शन रहेगा। डूअर कौन है, लोग, तो लोग पसंद करते हैं, ठीक है। सो पीपल, मेन वर्ड लगा डू, एक्शन क्या है पसंद करना, लाइक। पीपल, अब डू छुपा लाइक में, कोई चेंज नहीं आया। पीपल लाइक, लोग पसंद करते हैं chemistry, so people like the chemistry between me and Ranbir, मेरे और रणबीर के बीच की, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, मेरे और रणबीर के बीच की केमिस्ट्री को लोग पसंद करते हैं। People like the chemistry between me and, यहाँ पर अ गलत है, मी एंड रणबीर। चूंकि हम अच्छे दोस्त हैं, अब इस चूंकि का सेंस आता है सिंस, ठीक है। सिंस का मत एक यूज़ चूंकि के लिए भी होता है। जैसे कि मैं बोलूँ since you have been watching my videos so I think you must have learn something, कि चूंकि तुम मेरी वीडियोस देखते आ रहे हो मुझे लगता है कि तुमने कुछ चीज़ें सीखी हैं, ऐसे, ठीक है। जैसे आप अगर आप बोलो कि since this video is useful so I am sharing this with my friends, चूंकि ये वीडियो जो है वो यूज़फुल है मैं अपने दोस्त के साथ शेयर कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ऐसे सिंस का यूज़ इस तरीके से होता है। तो चूंकि हम अच्छे दोस्त हैं, सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट का, since we are good friends, since लगाया चूंकि के लिए, हम अच्छे दोस्त हैं, तो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, किसकी बात कर रहे हैं हम, वी, मेन वर्ड लगा आर, अब हम क्या हैं, अच्छे दोस्त, good friends. So since we are good friends, चूँकि हम अच्छे दोस्त हैं इसलिए हम एक साथ काम करने में अधिक सहज महसूस करते हैं। अधिक सहज का मतलब क्या है यहाँ पर, ज़्यादा कंफर्टेबल, कंफर्टेबल सहज, ठीक है। अब ये सेंटेंस कौन सा है, महसूस करते हैं, तो जर्नल चीज़ आ गई कि हम कंफर्टेबल महसूस करते हैं, तो जर्नल चीज़ हुई, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस आया। सो इसीलिए के लिए मैंने सो का यूज़ किया, हम ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं। तो doer main word action, doer कौन है, हम, वी, मेन वर्ड लगा डू, एक्शन क्या है, महसूस करना, फील, डू छुपा फील में और कोई चेंज नहीं आया। So we feel more comfortable, हम ज़्यादा सहज महसूस करते हैं, ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं एक दूसरे के साथ काम करने में। तो अब नानी ने वाला सेंस आया कि एक दूसरे के साथ काम करना, सो वर्क, वर्किंग टुगेदर, एक दूसरे के साथ काम करना, ठीक है, काम करने में इस तरीके से लगा। सो इसीलिए हम एक साथ काम करने में अधिक सहज महसूस करते हैं, so we feel more comfortable working together, इस तरह से सेंटेंस बना। एक अच्छी फिल्म के लिए ये, अब जैसे यहाँ पर सेंटेंस आया कि कई बार हम हिंदी में ये बोलते हैं, कई बार नहीं बोलते हैं। जैसे कि मैं बोलूँ कि ये एक अच्छी फिल्म के लिए बहुत ज़रूरी है, एक तो ये हो गया, एक हम ऐसे बोलते हैं एक अच्छी फिल्म के लिए बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पर ये वाला सेंस आया अपने आप ही, आ, लिखा नहीं है लेकिन सेंस आता है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ों में ना, इसीलिए मैं ऐसे सेंटेंस लेकर आता हूँ जो हम जर्नली बोलते हैं, लेकिन जब उनको कन्वर्ट करते हैं तो प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर जो ये वाला सेंस है ना, वो आपको समझना होगा कि ये एक अच्छी फिल्म के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सेंटेंस बनेगा ऐसे कि ये बहुत ज़रूरी है एक अच्छी फिल्म के लिए, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है, सेंटेंस हुआ सिंपल प्रेजेंट, ठीक। तो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, किसकी बात कर रहे हैं, ये की, दिस या फिर इट। मेन वर्ड लगा इज़, बहुत ज़रूरी है ये, so very important, it is very important एक अच्छी फिल्म के लिए, फॉर अ गुड फिल्म, ठीक है। तो इस तरीके से सेंटेंस बना। तो ये था आज की वीडियो, आज के सेंटेंसेस आई होप आपके लिए यूजफुल रहे होंगे। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.